एक sandwich बनाएँगे जो कि दो से तीन लोगों के लिए सफिशिएंट है। उसके लिए हम यूज़ करेंगे फुट लॉन्ग ब्रेड। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
sandwich बनाने के लिए सबसे पहले हम ब्रेड को बीच में से कट करेंगे और इसके दोनों किनारों पर हम अच्छे से बटर लगाएँगे। यहाँ पे आप बटर रूम टेम्परेचर पे यूज़ करें, जिससे उसे लगाना बहुत ही इजी होगा। और उसके बाद हम इसे ओटीजी में ग्रिल करेंगे। ओटीजी को हमने 10 मिनट्स के लिए 180 डिग्री पर प्रीहीट कर लिया था और अब हम इसे 10 टू 15 मिनट्स तक ग्रिल करेंगे। sandwich की फिलिंग के लिए यहाँ पे हमने कुछ वेजिटेबल्स ली हैं, जिसमें यहाँ पे मैंने लिया है कैबेज और थोड़ी सी ग्रेटेड गाजर, sweet corn, red capsicum, yellow and green और उसी के साथ में अनियन को मैंने फाइनली चॉप कर लिया है। अगर आप ओटीजी में ब्रेड को ग्रिल ना करना चाहें तो आप तवे पे भी बटर लगा के उसे रोस्ट कर सकते हैं। अब सारी वेजिटेबल्स को मैंने एक बोल में ऐड कर लिया है और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे eggless mayonnaise. Two tablespoon eggless mayonnaise add किया है, थोड़े से चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो डालेंगे और थोड़ा सा डालेंगे काली मिर्च पाउडर, इसके साथ ही सॉल्ट। इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये फिलिंग रेडी है। चलिए करते हैं sandwich को असेंबल। और यहाँ पे सबसे पहले हम प्लेस करेंगे लेटस और उसके ऊपर हम लगाएंगे टिक्की। यहाँ पे जो हमने टिक्की यूज़ की है वो फ्रोज़न है, जिसे मैंने फ्राई कर लिया है और टू पीसेस में डिवाइड कर दिया है। इसके साथ ही जो वेजिटेबल्स की हमने फिलिंग रेडी की थी वो अब हम इसके ऊपर प्लेस कर देंगे और उसके बाद में हम लगाएंगे इसके ऊपर मेयोनीज़। यहाँ पे मैंने मेयोनीज़ जो यूज़ की है वो कैरेट एंड कुकुम्बर है और उसके बाद में वेज मेयोनीज़ हम इसके ऊपर लगा देंगे। थोड़े से बीट रूट को भी मैंने ग्रेट करके लगा दिया था और उसके बाद में हमने लगाई हैं अनियन की स्लाइसेस। आप चाहें तो यहाँ पे कुकुम्बर की स्लाइस भी लगा सकते हैं। और लीजिए, बहुत ही यमी sandwich बनके रेडी हुआ है। Thanks for watching.